Hello students, how are you? Welcome to my YouTube channel Pankaj Physics Gulati. Students, आपको इस चैनल पर देखने को मिलती है ग्रेजुएशन फिजिक्स के टॉपिक की सबसे आसान एक्सप्लेनेशन। तो आज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पाइए नोटिफिकेशन मेरी नई वीडियो का सबसे पहले। तो स्टूडेंट्स, इसी कैटेगरी में आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे B S C six sem solid state nano physics unit two के एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जिसका नाम है Laue's method of X ray diffraction. देखिए स्टूडेंट्स, उन्नीस सौ बारह में वॉन लाउ ने यह सजेस्ट किया था कि एक्सरेज को क्रिस्टल्स के द्वारा डाइफ्रैक्ट किया जा सकता है, क्योंकि क्रिस्टल्स की इंटरप्लेनर स्पेसिंग का जो ऑर्डर होता है और जो एक्सरेज की वेवलेंथ का जो ऑर्डर होता है वो सेम होता है और वो होता है लगभग वन एंगस्ट्रॉम के बराबर। इसलिए जो क्रिस्टल्स होते हैं वो एक्सरेज को सक्सेसफुली डाइफ्रैक्ट कर सकते हैं। क्रिस्टल्स के द्वारा डाइफ्रैक्ट होने वाली एक्सरेज को स्टडी करके हम क्रिस्टल्स की सिमेट्री, क्रिस्टल्स के अंदर पैरेलल प्लेन्स की ओरिएंटेशन और क्रिस्टल की और बहुत सारी प्रॉपर्टीज के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए क्रिस्टल्स के थ्रू एक्सरे डाइफ्रैक्शन को स्टडी करना बहुत ही इंपॉर्टेंट माना जाता है। आपके सिलेबस में x ray diffraction bye crystals को स्टडी करने के तीन मेथड है, उन्हीं में से एक मेथड है laue method. देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले आपको एक बात पता होना चाहिए, अगर आपने एक्सरेज का डाइफ्रैक्शन करवाना है क्रिस्टल्स का थ्रू, वो तभी होगा जब एक ब्रैग्स लॉ इक्वेशन, जिसको बोलते हैं two d sine theta equal to n lambda, अगर वो सेटिस्फाई होगी तभी एक्सरेज का डाइफ्रैक्शन होगा थ्रू क्रिस्टल्स। यहाँ पर डी जो है वो इंटरप्लेनर स्पेसिंग है, थीटा वो एंगल है जिस एंगल पर हम एक्सरेज को फॉल करवाएंगे क्रिस्टल्स के ऊपर, और लैम्डा है wavelength of x ray used. अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी तभी हमारे पास एक्सरेज का डाइफ्रैक्शन हो पाएगा थ्रू क्रिस्टल्स। देखिए स्टूडेंट, जो इंटरप्लेनर स्पेसिंग है, जो डी की वैल्यू है वो हर एक क्रिस्टल के लिए कांस्टेंट रहती है, फिक्स रहती है, उसको हम चेंज नहीं कर सकते। मींस अगर आपने Bragg's law equation two d sine theta equal to n lambda को सेटिस्फाई करवाना है तो या तो आपको लैम्डा को चेंज करना पड़ेगा, मींस कॉन्टिन्यूस वेवलेंथ यूज करनी पड़ेगी एक्सरेज की, या फिर आपको लैम्डा कांस्टेंट रखना पड़ेगा, थीटा चेंज करना पड़ेगा। मींस अलग अलग एंगल्स पर आपको एक्सरेज फॉल करवानी पड़ेगी क्रिस्टल के थ्रू, तभी ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो पाएगी two d sine theta equal to n lambda, और तभी एक्सरेज का डाइफ्रैक्शन पॉसिबल हो पाएगा थ्रू क्रिस्टल्स। स्टूडेंट, जो आज हम मेथड पढ़ेंगे x ray diffraction bye crystals का, वो है laue method. laue method में हम क्या करते हैं, हम वेवलेंथ को चेंज करवाते हैं। मींस जो एक्सरेज हम क्रिस्टल के ऊपर फॉल करवाएंगे वो कॉन्टिन्यूस वेवलेंथ की फॉल करवाएंगे, फिक्स्ड वेवलेंथ की एक्सरेज हम फॉल नहीं करवाएंगे। और जो यहाँ पर हम क्रिस्टल लेंगे उसको हम स्टेशनरी रखेंगे, उसको हम फिक्स रखेंगे, मतलब इस मेथड के अंदर हम थीटा को कॉन्स्टेंट रखेंगे और लैम्डा को चेंज करवाएंगे ताकि हमारी two d sine theta equal to n lambda वाली इक्वेशन सेटिस्फाई हो सके और एक्सरेज का डाइफ्रैक्शन हो सके थ्रू क्रिस्टल।
तो चलिए स्टूडेंट शुरू करते हैं आज का topic Laue method of X ray diffraction by crystal. तो सबसे पहले हम ड्रॉ करेंगे Laue's method of X ray diffraction का डायग्राम। उस डायग्राम के थ्रू समझेंगे कि Laue's method of X ray diffraction by crystals है क्या। तो laue method को स्टडी करने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए होगा एक सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन। तो हम यहाँ पर एक सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन ले लेते हैं। ये है हमारा सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन। अब इसके ऊपर हमने एक्स रेज फॉल करवानी है, collimated beam of X rays fall करवानी है। तो आपको एक कॉलीमीटर भी लगाना पड़ेगा। यहाँ पर यहाँ पर हमने कॉलीमीटर लगा दिया। तो इस कॉलीमीटर के थ्रू हमारे पास एक्सरेज जो हैं वो इस क्रिस्टल के ऊपर, सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन के ऊपर फॉल करेंगी। ये है हमारी इंसिडेंट एक्सरेज। अब होगा क्या, जब इंसिडेंट एक्सरेज इसके ऊपर फॉल करेंगी सिंगल क्रिस्टल के ऊपर, तो ये क्या करेगा, इसके अंदर जो पैरेलल सेट ऑफ प्लेन्स होंगे, काफी सारे सेट ऑफ पैरेलल प्लेन्स होते हैं, तो वो जो पैरेलल प्लेन्स होंगे वो इन एक्सरेज को डाइफ्रैक्ट कर देंगे। हर डायरेक्शन में एक्सरेज जो हैं वो डाइफ्रैक्ट होंगी। इन डाइफ्रैक्टेड एक्सरे को रिसीव करने के लिए हमें दो फोटोग्राफिक फिल्म्स लगानी पड़ेंगी। एक यहां लगानी पड़ेगी, ये है फिल्म ए, फोटोग्राफिक फिल्म है एक्चुअली ये, और ये है हमारी फोटोग्राफिक फिल्म, वो हम यहां लगाएंगे। ये है हमारी फोटोग्राफिक फिल्म बी। ये है हमारा सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन और ये है हमारी सारी की सारी डाइफ्रैक्टेड एक्सरेज। ये था हमारा पिन होल अरेंजमेंट। तो बहुत ही सिंपल सेटअप यूज किया था लाउ ने एक्सरेज का डाइफ्रैक्शन बाय क्रिस्टल्स को स्टडी करने के लिए। तो मैं आपको पूरे डिटेल में बताता हूं इस डायग्राम में हमने क्या क्या ड्रॉ किया है। तो चलिए स्टूडेंट्स एक बार डायग्राम की डिटेल समझ लेते हैं हमने क्या क्या इसमें यूज किया है। इसमें स्टूडेंट्स हमने एक्सरेज ली हैं, कौन सी एक्सरेज ली हैं, कॉन्टिन्यूस वेवलेंथ वाली एक्सरेज ली हैं, इनकी जो वेवलेंथ होगी वो किस रेंज में होगी इस मेथड के अंदर। इन इंसिडेंट एक्सरेज की वेवलेंथ जो होगी वो एक पर्टिकुलर रेंज में होगी जीरो पॉइंट टू से लेके टू एंगस्ट्रॉम तक। इस रेंज की वेवलेंथ वाली एक्सरेज ही आपने सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन के ऊपर फॉल करवानी है। तो ये है हमारी एक्सरेज।
एक्सरेज को कॉलिमेट करने के लिए मींस एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में भेजने के लिए हमें यूज करना पड़ेगा पिन होल अरेंजमेंट। ये हमारा पिन होल अरेंजमेंट है जो इन एक्सरेज को कॉलिमेट करेगा। उसके बाद हमें चाहिए होगा एक सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन। इस मेथड के अंदर हमें सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन को स्टेशनरी रखना है, मींस फिक्स रखना है, यहाँ पर थीटा कांस्टेंट रहेगा। तो ये है हमारा सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन जिसको हमने फिक्स रखा है, स्टेशनरी रखा है। ये है हमारा सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन। उसके बाद क्या होगा, जब एक्सरेज जो हैं इस सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन के ऊपर फॉल करेंगी तो सिंगल क्रिस्टल के अंदर जो डिफरेंट सेट्स होंगे पैरेलल प्लेन्स के, ऐसे ऐसे भी होंगे पैरेलल प्लेन्स, ऐसे ऐसे भी होंगे और ऐसे ऐसे भी पैरेलल प्लेन्स होंगे, बहुत सारे सेट्स होंगे पैरेलल प्लेन्स के। वो सेट ऑफ पैरेलल प्लेन्स क्या करेंगे, इस वेवलेंथ में से कोई पर्टिकुलर वेवलेंथ चूज करेंगे। एक particular set of parallel planes एक पर्टिकुलर वेवलेंथ को चूज करेगा ताकि हमारी Bragg's law equation two d sine theta equal to n lambda वो सेटिस्फाई हो सके। देखिए स्टूडेंट, लैम्डा यहाँ पर चूज करना पड़ेगा, डी और थीटा यहाँ पर कांस्टेंट है। तो एक पर्टिकुलर वेवलेंथ के लिए जो एक particular set of parallel planes होगा वो एक्सरेज को एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में स्कैटर करेगा, डाइफ्रैक्ट करेगा। तो बहुत सारे सेट ऑफ पैरेलल प्लेन्स होंगे, तो हमारी जो डाइफ्रैक्टेड एक्सरेज होंगी वो हर डायरेक्शन में स्कैटर्ड होंगी। तो ये सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन ने हर एक डायरेक्शन में हमारी जो एक्सरेज थी उनको डाइफ्रैक्ट कर दिया है। इन डाइफ्रैक्टेड एक्सरेज को रिसीव करने के लिए हमें बनाना लगानी पड़ेंगी दो photographic film, photographic film A and photographic film B, जो कि सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन से थोड़े डिस्टेंस पर सिचुएटेड होंगी। और स्टूडेंट्स इस टॉपिक के अंदर आप क्या एक लाइन और ऐड करके आएंगे कि जो हमने सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन की डायमेंशंस लेनी है वो लेनी है one M M into one M M into one M M, means जो लेंथ ब्रेड्थ हाइट है इस सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन की वो तीनों वन एम एम होनी चाहिए। तो स्टूडेंट्स अगर आपको एग्जाम में आता है कि discuss Laue method of X-ray diffraction by crystal, तो आप इंट्रोडक्शन में क्या लिख के आएंगे, आइए वो देखते हैं। Laue's method of X ray diffraction, it is the oldest method of X ray diffraction. ये सबसे पुराने एक्सरे डाइफ्रैक्शन मेथड में से एक है। In this method a single crystal is held stationary. इसमें हम सिंगल क्रिस्टल लेंगे जिसको हम फिक्स रखेंगे, स्टेशनरी रखेंगे। आपने ये बात ध्यान रखनी है laue method के अंदर जो हमारा सिंगल क्रिस्टल होगा वो फिक्स्ड होगा, स्टेशनरी होगा, मींस यहाँ पर थीटा कांस्टेंट होगा। The dimensions of single crystal specimen are one millimeter into one millimeter into one millimeter. यहाँ पर जो साइज होगा क्रिस्टल स्पेसिमेन का वो one millimeter into one millimeter into one millimeter means one millimetre into one millimetre into one millimetre होगा। इस साइज का आपको सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन यहाँ पर लेना है। A well collimated beam of X-rays of continuous wavelength is incident on single crystal specimen. यहाँ से हम X-rays को फॉल करवाएंगे। कौन सी X-rays? Continuous wavelength वाली, जिनकी वेवलेंथ की एक पर्टिकुलर रेंज होगी और वो रेंज होगी जीरो पॉइंट टू से टू एंगस्ट्रॉम तक। कॉन्टिन्यूस वेवलेंथ वाली एक्सरे जो है वो हमने सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन के ऊपर इंसिडेंट करवानी है इस मेथड के अंदर। The wavelength of X-rays is in the range of zero point two to two angstrom. जो वेवलेंथ रहेगी इस मेथड के अंदर एक्सरेज की वो इस रेंज में होगी जीरो पॉइंट टू से लेकर टू एंगस्ट्रॉम तक। इसके बाद आप क्या लिख के आएंगे एग्जाम में वो देखेंगे हम नेक्स्ट सेक्शन के अंदर।
तो आइए स्टूडेंट्स आगे देखते हैं आप इस टॉपिक में और क्या ऐड करके आएंगे एग्जाम के अंदर। A pinhole arrangement is used to produce a well collimated beam of X-rays. ये है हमारा पिन होल अरेंजमेंट। ये दो प्लेट से, दो पैरेलल प्लेट से मिला के बना है हमारा पिन होल अरेंजमेंट। ये क्या करेगा, एक्सरेज को कॉलिमेट करेगा, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में कंफाइन करेगा, मींस एक्सरेज को नैरो बनाएगा हमारा pin hole arrangement. The reflecting planes in the crystal choose a suitable wavelength for which Bragg's equation two d sin theta equal to n lambda is satisfied. देखिए स्टूडेंट्स, इस सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन के अंदर बहुत सारे सेट ऑफ पैरेलल प्लेन्स होंगे। हर एक सेट ऑफ पैरेलल प्लेन्स एक पर्टिकुलर वेवलेंथ चूज करेगा from the range zero point two to two angstrom. इस रेंज में से एक पर्टिकुलर वेवलेंथ को सेलेक्ट करेगा, एक particular set of reflecting planes जिनको हम पैरेलल प्लेन्स भी बोलते हैं, वो क्या करेगा, एक पर्टिकुलर वेवलेंथ को चूज करेगा ताकि हमारी two d sine theta equal to n lambda equation जो है वो सेटिस्फाई हो सके। Again I am repeating, d is fixed here, theta is fixed here, only you can change lambda and diffract the X-rays in different direction. जो अलग अलग रिफ्लेक्टिंग प्लेन्स होंगे इसके अंदर, सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन के अंदर, वो एक्सरेज को अलग अलग डायरेक्शन में डाइफ्रैक्ट कर देंगे। Two flat photographic films A and B are placed at a short distance from crystal to receive these diffracted beams. अब आपने डाइफ्रैक्टेड बीम्स को एक एनालाइज करना है, उसके लिए आपको दो फोटोग्राफिक फिल्म्स लगानी पड़ेंगी, photographic film number A, photographic film number B. इन दोनों फोटोग्राफिक फिल्म को आपने इस सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन से सुटेबल डिस्टेंस पर रखना है ताकि आपको यहाँ पर डाइफ्रैक्टेड बीम्स रिसीव हो सकें, ताकि आप डाइफ्रैक्शन पैटर्न को ऑब्टेन कर सकें और उस डाइफ्रैक्शन पैटर्न से इस क्रिस्टल की ओरिएंटेशन और सिमेट्री के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकें। तो इसे नेक्स्ट सेक्शन में हम देखेंगे कि laue method में हमारा जो इन फोटोग्राफिक फिल्म्स के ऊपर डाइफ्रैक्शन पैटर्न आएगा वो कैसा आएगा और उस डाइफ्रैक्शन पैटर्न से हमें क्या जानकारी मिलेगी इस सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन के अंदर, और साथ के साथ हम इस मेथड के एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी स्टडी करेंगे। तो स्टूडेंट्स, जब आपको एक टॉपिक आएगा एग्जाम के अंदर तो आप ये डायग्राम तो बना के आएंगे आएंगे, साथ में आपको इन फोटोग्राफिक फिल्म्स के ऊपर कैसा डाइफ्रैक्शन पैटर्न देखने को मिलेगा वो भी आप बना के आएंगे। वो मैं आपको ड्रॉ करके बताता हूँ आप कैसे ड्रॉ करके आएंगे। फोटोग्राफिक फिल्म हमारी ये ऐसी होगी, स्क्वायर और रेक्टेंगुलर शेप्ड। तो इसके ऊपर आपको देखने को क्या मिलेगा, आपको यहाँ पर डॉट्स देखने को मिलेंगे, सीरीज ऑफ स्पॉट्स देखने को मिलेगी, कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा आपको इन फोटोग्राफिक फिल्म्स के ऊपर पैटर्न। इस डाइफ्रैक्शन पैटर्न को लाउ पैटर्न भी बोला जाता है। तो इस लाउ पैटर्न से हमें क्या पता चलेगा, इससे हमें पता चलेगा क्रिस्टल की सिमेट्री। अगर क्रिस्टल के अंदर फोर फोल्ड सिमेट्री है तो आपके डाइफ्रैक्शन पैटर्न के अंदर भी फोर फोल्ड सिमेट्री होगी। मान लीजिए जो हमने क्रिस्टल स्पेसिमेन यहाँ यूज किया था उसके अंदर फोर फोल्ड सिमेट्री थी, तो यहाँ भी आपको फोर फोल्ड सिमेट्री देखने को मिलेगी।
First fold symmetry, second fold symmetry, third fold symmetry, fourth fold symmetry. अगर सिक्स फोल्ड होगी तो आपको यहाँ पर सिक्स फोल्ड सिमेट्री ही देखने को मिलेगी डाइफ्रैक्शन पैटर्न के अंदर। तो ये एडवांटेज है laue method का कि हम इससे क्रिस्टल की सिमेट्री के बारे में बिल्कुल सटीक जानकारी हासिल कर सकते हैं। तो स्टूडेंट देखते हैं और क्या लिख के आएंगे अब इस टॉपिक के अंदर एग्जाम के अंदर, ताकि आपको पूरे मार्क्स मिल सकें। The diffraction pattern obtained on the two films consist of series of spots. जो आपको डाइफ्रैक्शन पैटर्न देखने को मिलेगा इन फोटोग्राफिक फिल्म्स ए और बी के ऊपर, वो कुछ इस तरह देखने को मिलेगा। इसमें काफी सारी सीरीज होंगी स्पॉट्स की, मींस डॉट्स होंगे काफी सारे जो डाइफ्रैक्टेड एक्सरेज बीम बनाएंगी इन फोटोग्राफिक फिल्म्स के ऊपर। The diffracted pattern will show symmetry of the crystal. तो डाइफ्रैक्शन पैटर्न होगा उससे हमें क्रिस्टल की सिमेट्री के बारे में पता चलेगा। If crystal has four fold symmetry then diffraction pattern और Laue pattern will show four fold symmetry. अगर क्रिस्टल स्पेसिमेन के अंदर फोर फोल्ड सिमेट्री है तो आपके जो डाइफ्रैक्शन पैटर्न होगा, जिसको हम लाउ पैटर्न भी बोलते हैं, उसके अंदर भी फोर फोल्ड सिमेट्री होगी, first fold, second fold, third fold, fourth fold. तो इस तरह हम laue method के द्वारा क्रिस्टल की सिमेट्री के बारे में पता लगा सकते हैं। तो नेक्स्ट सेक्शन में हम देखेंगे एडवांटेजेस ऑफ this method. तो स्टूडेंट्स हम आ गए हैं last section of this topic के ऊपर, जिसमें हम स्टडी करेंगे advantages and disadvantage of this method. पहले हम डिस्कस करेंगे एडवांटेजेस और usefulness of Laue method of X-ray diffraction by crystals. First advantage, this method is widely used for rapid determination of crystal orientation and symmetry. देखिए स्टूडेंट्स, laue method का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि इससे हम क्रिस्टल की सिमेट्री और क्रिस्टल की ओरिएंटेशन के बारे में फटाफट जानकारी हासिल कर सकते हैं। ये सबसे बड़ा एडवांटेज है इस मेथड का। It can be used to establish the shape of unit cell of the crystal. देखिए क्रिस्टल के जो स्मॉलेस्ट बिल्डिंग ब्लॉक होता है किसी भी क्रिस्टल का, वो यूनिट सेल होता है। यूनिट सेल की शेप कैसी है, अलग अलग शेप्स के यूनिट सेल्स होते हैं, वो हमें ये मेथड जो है उस यूनिट सेल की हमें शेप बताने में सक्षम है। तो ये है दो advantages of Laue method of X-ray diffraction by crystal. अब हम डिस्कस करते हैं disadvantage. Disadvantages, it is not suitable for determining crystal structure. भैया ये हमें क्रिस्टल स्ट्रक्चर की ओरिएंटेशन और सिमेट्री तो बता देता है, पर क्रिस्टल स्ट्रक्चर को डिटरमाइन करने में मींस हमारे लैटिस कांस्टेंट्स क्या हैं, लेंथ ब्रेड्थ हाइट क्या है क्रिस्टल की, और हमारे पास अल्फा बीटा गामा एंगल्स जो हम साइड्स के बीच में होते हैं वो क्या हैं, वो हमें नहीं बता पाता। तो आप एक लाइन में डिसएडवांटेज लिख के आएंगे इसका, it is not suitable for determining crystal structure. इससे हमें क्रिस्टल स्ट्रक्चर को डिटरमाइन नहीं कर सकते इस मेथड से। तो ये है डिसएडवांटेज। तो स्टूडेंट्स ये था आज का टॉपिक जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफी इंपॉर्टेंट है। I hope आपको आज का लेक्चर समझ आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much.